आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस खबर ने फिर से मेरा दिल तोड़ दिया है। पहले मैंने सोचा कि इसको नहीं करते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इसको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये नेशनल न्यूज़ बनने वाली है, ध्यान से सुनिएगा। हम लोग औरतों के लिए चिल्लाते रहते हैं, लेकिन कुछ होता नहीं है। ये ठंडा हो, जैसे ही हुआ ठंडा हो, फिर एक इंसिडेंट होगा, फिर औरतों की अरे कानून लेके आओ, ये लेके आओ, वो लेके आओ, लेकिन कुछ होता नहीं है, है ना। हमने निर्भया केस देखा, फिर हैदराबाद केस देखा, उसके बाद कुछ नहीं हुआ। और अब ये केस आप देख लीजिए, brutal rape हुआ है, murder western Mumbai में। मुंबई में जो बहुत ही सेफ है, मुंबई एक ऐसा शहर है जहां पे अगर आप रात के बारह बजे भी निकल जाएं तो आप सेफ हैं। मुंबई, अहमदाबाद, कुछ ऐसे शहर है। मुंबई जैसे शहर में भयानक rape हुआ है। बात करेंगे दोस्तों, बात बता दूं कि डिस्क्लेमर थोड़ा सा कि आ, कुछ ऐसे वर्ड्स होंगे या जब मैं बताऊंगा तो हो सकता है कि आपको बहुत खराब लगे, आप थोड़ा मन विचलित भी हो जाए, तो अगर आपको ऐसा है तो मत देखिए। फिर चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, इंस्टा पे फॉलो कर लें और टेलीग्राम पे आए। टेलीग्राम पे आपको पी डी एफ मिल जाएगी। तो बत्तीस साल की औरत है और दो बच्चों की मां है, ये मर गई। क्यों? ब्रूटल सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है। फ्राइडे को, फ्राइडे की सुबह की तीन बजे ये घटना है। और समझ लीजिए कि इतना खतरनाक ऐसा कुकृत्य किया है कि क्या बताएं। हालांकि जो पैंतालीस साल का आदमी है, यू पी से बिलोंग करता है ये मोहन चौहान, इसको अरेस्ट कर लिया गया है। कुर्ला में ही रहता है ये और मुंबई से इसको उठा लिया गया है सी सी टी वी कैमरे की मदद से। भाई देखो, मुंबई पुलिस स्कॉटलैंड यार्ड है, वो चप्पल से बता लग, एक बार एक चप्पल से उसने, खाली चप्पल थी वो क्राइम सीन पे, वहां से पता लगा लिया कि भाई ये कौन है ये। तो मुंबई पुलिस ने, इन्वेस्टिगेटिंग टीम ने मोहन चौहान को अरेस्ट किया है। पैंतालीस साल का ये रेसिडेंट है कुर्ला। अब इसको कोर्ट में प्रोड्यूस किया जाएगा और इक्कीस सितंबर तक इसको पुलिस कस्टडी में भेजा गया है। तो अब पुलिस के हिसाब से जो इंसिडेंट है ये सुबह के तीन बज के बीस मिनट पे हुआ फ्राइडे। ये watchman of a cardboard Khairani road Saki Naka, police control room को उसने फोन किया कि एक औरत टेम्पो के अंदर पड़ी हुई है, फैक्ट्री के बगल में एक टेम्पो खड़ी हुई है और उसके अंदर एक औरत पड़ी हुई है बहुत ही बुरी हालत में, यह बोला गया। अब फिर जो साकी नाका पुलिस स्टेशन है वो इस दस मिनट के अंदर अंदर, भाई ये तो बहुत बड़ी न्यूज हो गई, तुरंत ये लोग आए और विक्टिम को ढूंढ लिया। प्राइवेट पार्ट्स पे सीरियस इंजुरी थी। अब दोस्तों जो मैं बताने जा रहा हूं दिल थाम के सुनिएगा। टेम्पो के पीछे वो औरत पड़ी हुई थी, तुरंत टेम्पो से इसको हॉस्पिटल ले गए, विक्टिम को हॉस्पिटल में एडमिट किया, ट्रीटमेंट चालू हुआ, लेकिन बचा नहीं पाए। अब आप ये समझिए कि ये इंसिडेंट इतना ज्यादा ब्रूटल था। पता है विक्टिम के साथ किया क्या था? प्राइवेट पार्ट में रॉड घुसेड़ दी गई थी। यहां तक जब पुलिस ने विक्टिम को देखा तो उसकी अतड़ियां बाहर आ रही थी। इतना ज्यादा ब्रूटल इंसिडेंट था ये। उसके जो टॉर्सो थे कंप्लीटली ब्रोकन डाउन, नाखून एकदम उखाड़ दिए गए थे, बहुत एकदम खतरनाक तरीके से जगह जगह काटा गया था, हैवानियत की सारी हदें पार कर दी गई और फाइनली विक्टिम बच नहीं पाई। ऐसा तो पुलिस ने अब I P C की धाराएं लगाई हैं, murder rape की धाराएं लगाई हैं। उद्धव ठाकरे ने यह बोला है कि यस, फास्ट ट्रैक कोर्ट में इसका ट्रायल करेंगे और ये जो क्राइम है it is a disgrace to humanity, इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना है। केस फास्ट ट्रैक में चलेगा, फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलेगा और कल्प्रिट को सीवियरली पनिश किया जाएगा। बाकी जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं, जैसे देवेंद्र फडणवीस हैं, ऑपोजिशन, इससे पहले चीफ मिनिस्टर थे Devendra Fadnavis, leader of opposition है, वो बोल रहे हैं कि एक धब्बा है, मुंबई पे धब्बा है, मुंबई सबसे सुरक्षित जगह मानी जाती है औरतों के लिए और जो गिल्टी है उसको फांसी की सजा देनी चाहिए। देखिए पॉलिटिक्स इस पे स्टार्ट ना हो, मैं तो यही अपील करूंगा। मैं कौन होता हूं अपील करने वाला, लेकिन फिर भी इसके इस क्या होता है ना कि इन सब पे पॉलिटिक्स स्टार्ट हो जाती है। सारे पॉलिटिकल लीडर्स को आना चाहिए साथ में। Political storm already opposition party जो है वो आरोप लगाने लगी हैं। अब नागराले बोल रहे हैं कि स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम ऑलरेडी बनाई जा चुकी है और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है और एक मंथ के अंदर अंदर ये एस I T जो है वो इन्वेस्टिगेट करेगी और चार्जशीट दायर करेगी। तो ये चीज है। डॉक्टर बता रहे हैं कि जो पेरिनियल एरिया होता है, मतलब थाइस के बीचों का एरिया, वहां पे ऑर्गन्स लटक रहे थे, इंटेस्टाइन लटक रहे थे जब हॉस्पिटल लेके आए थे। औरत को बहुत मारा गया था, जगह जगह काटा गया था, भयानक असॉल्ट हुआ था, ब्रूटल असॉल्ट हुआ था दोस्तों। पूरी टेम्पो जो थी जहां पे पड़ी हुई थी ये, वो पूरी खून से लाल हो गई थी। ये चीज है। अब हर कोई गुस्से में है, चाहे वो वुमेन कमीशन हो, चाहे पॉलिटिशियंस हो, हर कोई गुस्से में है कि इतना इतना ज्यादा। लेकिन दोस्तों इससे कुछ होगा नहीं, ये होगा फिर आपको पता ही ना कि हर दस मिनट पे एक रेप होता है। साथ ही साथ जो असॉल्ट होता है वो तो बहुत ही कॉमन है, कोई प्रॉपर लॉ नहीं है, अभी तक कोई प्रॉपर लॉ आया ही नहीं है। जस्टिस वर्मा की कमेटी की रिपोर्ट अभी तक ऐसी पड़ी हुई है, उस पर कुछ भी नहीं हो रहा है। प्रॉपर लॉ आना चाहिए इस पे कि तुरंत जल्द से जल्द। अब यहां पे जितने भी बोल रहे हैं कि सब कुछ जुडिशरी के हाथ में है, लेकिन अगर ऐसा इंसिडेंट होता है तो जल्द से जल्द सजा दी जाए।
अब जो विक्टिम है, टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के हिसाब से पुलिस ने यह भी बोला है कि दो शादियां हुई थी विक्टिम की, बत्तीस साल की थी और इधर उधर की जॉब्स करती थी, मतलब कोई अमीर गरीब थी ये काफ़ी ज़्यादा। पहली शादी से दो बेटियां, दूसरी शादी से एक बेटा, मतलब टोटल तीन बच्चे थे। अपनी फैमिली से इसके अच्छे रिलेशन नहीं थे और अपने मतलब बहुत अच्छे रिलेशन नहीं थे। अब क्लोज रिलेटिव ये बता रही हैं कि इसकी कोई बुरी आदत नहीं थी, लेकिन हाँ, जब इसका दूसरा पति छोड़ के गया तो she was very upset. अब जिस इंसान ने ये किया है, चौहान ने ये किया है, तो बताया है कि वो उसको कभी इस एरिया में देखा ही नहीं किया। तो ऐसा भी नहीं है कि कोई पुरानी दुश्मनी, हालांकि अभी जब इस पे इन्वेस्टिगेशन होगी तब समझ में आएगा कि एक्चुअली में क्या मामला था। और कॉन्विक्शन रेट बढ़ाया जाए। कॉन्विक्ट बहुत कम होते हैं ना, ये कानून से कबड्डी खेल के बच जाते हैं। अगर लोगों को पकड़ा तो rape case में कॉन्विक्शन बहुत कम होते हैं। तो ये कब तक चलेगा? हम चिल्लाएंगे, गुस्सा करेंगे, लेकिन फिर क्या होता है, फिर ये सब शांत हो जाता है। तो अब वक्त आ गया है कि हमको इन केसेस पे अब ध्यान से सोचना पड़ेगा। ये खबर थी।